हाय एवरीवन, स्वागत करता हूं मैं मेरे यूट्यूब चैनल पे। बात कर लेते हैं कि कल मार्केट कहां कामकाज कर सकता है। तो यहाँ पे पहले मैंने यहाँ पे वीकली चार्ट लगा रखा है निफ्टी का। निफ्टी का वीकली चार्ट देखेंगे तो निफ्टी वीकली चार्ट में क्या है, यहाँ पे बेरिश नज़र आ रहा है। क्योंकि अगर आप देखोगे तो टॉप में ये एक बेरिश कैंडल यहाँ पे फॉर्म हुई है। रेगुलर निफ्टी क्या कर रहा था, एक अपसाइड की जर्नी है वो रेगुलर यहाँ पे अपन को देखने को मिल रही थी। तो अभी क्या हुआ है, इस वीक में एक नेगेटिव कैंडल है वो यहाँ पे फॉर्म हुई है। तो अब बात कर लेते हैं कि इंट्राडे में कल किस प्रकार से अपन यहाँ पे कामकाज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे एक बार अपना इंट्राडे का चार्ट लगा लेता हूँ। अगर इंट्राडे की चार्ट की बात करूँ तो मैं यहाँ पे एक बार दस मिनट का मैंने यहाँ पे चार्ट लगा लिया है। तो दस मिनट के चार्ट में अगर आप देखोगे तो निफ्टी क्या करता है, सुबह फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में यहाँ पे गैप डाउन ओपनिंग करता है। गैप डाउन ओपनिंग करने के बाद में निफ्टी के अंदर सेलिंग प्रेशर है वो यहाँ पे कंटिन्यू देखने को मिला है। अगर आप देखोगे तो निफ्टी है वो एकदम साइलेंट बिल्कुल प्राइस एक्शन के साथ में यहाँ पे नीचे की साइड में आता है और आने के बाद में नेगेटिव ही क्लोजिंग है यहाँ पे देता है। तो कल के लिए ट्रेडिंग सेशन से, मंडे के ट्रेडिंग सेशन में चलने से पहले मैं आपको एक बार आवरली चार्ट है वो यहाँ पे लेके चलता हूँ। तो आवरली चार्ट में अगर आप देखोगे तो निफ्टी ने क्या किया है कि अभी जो रैली यहाँ पे दी है वो उसमें क्या है, बायरों के एसएल हैं वो क्या हिट नहीं हुए हैं। मार्केट ग्लोबल न्यूज़ के कारण गैप डाउन ओपन होता है और गैप डाउन होने के बाद में नीचे की साइड में ही ट्रेड करता रहता है। तो अभी जो ग्लोबल मार्केट अगर नेगेटिव रहते हैं तो ये सेलिंग प्रेशर अपने मार्केट पे भी देखने को मिल सकता है। तो अगर आप देखोगे तो बायरों के एसएल हैं वो कहाँ हैं, चौबीस हज़ार तीन सौ पचास के नीचे हैं बायरों के एसएल यहाँ पे लगे हुए हैं। तो ये एसएल जब तक हिट नहीं होंगे तब तक मार्केट में एक बड़ा डाउनफॉल है वो यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। जब भी मार्केट नीचे की साइड में आएगा, आने के बाद में बायर एक्टिव होते हुए नजर आएंगे। तो अब बात कर लेते हैं कि इंट्राडे में है अपन किस प्रकार से मूव को यहाँ पे कैच कर सकते हैं, वो यहाँ पे डिस्कशन कर लेते हैं। तो कल बात करें इंट्राडे की, तो अगर निफ्टी फ्लैट ओपन होता है या हल्का सा गैप अप ओपनिंग करता है तो उसके बाद में अगर चौबीस हज़ार छः सौ अस्सी को निफ्टी नीचे की साइड में अगर ब्रेक करेगा तो मैं यहाँ पे पुट की साइड में ही जाऊँगा। कॉल को कल के लिए मैं बिल्कुल इग्नोर रखूँगा कॉल के लिए, क्योंकि अभी मार्केट में जो ग्लोबल सिनेरियो है और दूसरी बात निफ्टी टॉप में है, तो कॉल को मैं बिल्कुल भी इग्नोर रखूँगा। पुट को जब मैंने लेना है तो मैं चौबीस हज़ार छः सौ अस्सी के नीचे ही पुट को क्या है एजुकेट करूंगा। और मेरे टारगेट हैं जो फर्स्ट टारगेट हैं चौबीस हज़ार चार सॉरी चौबीस हज़ार छः सौ अस्सी पे मैं क्या करूँगा, पुट को एजुकेट करूंगा। और मेरा फर्स्ट टारगेट है वो चौबीस हज़ार पाँच सौ पचास का मेरा फर्स्ट टारगेट रहेगा। और जब चौबीस हज़ार चार सौ चौबीस हज़ार पाँच सौ पचास को अगर नीचे की साइड में ब्रेक करेगा तो मेरे सेकंड टारगेट है वो है चौबीस हज़ार चार सौ पचास का। ये मेरा मेन टारगेट रहने वाला है। अगर कल मार्केट नेगेटिव आता है तो कॉल को मैं बिल्कुल इग्नोर रखूंगा। अब बात कर लेते हैं nifty, bank nifty की कि bank nifty किस प्रकार से यहाँ पे कामकाज कर सकता है। तो bank nifty में मैंने अपने पिछले वीडियो में जो डेली एनालिसिस के वीडियो है उनमें भी मैं बार बार ये कह रहा था आपको कि बावन हज़ार की जो रेंज बनी हुई है, बावन हज़ार का जो रेजिस्टेंस बना हुआ है उसको ही bank nifty क्या है इस वीक में पूरे वीक में हिट करेगा। तो जो वीकली मैंने एनालिसिस डाला था उसमें अगर आप देखोगे तो बावन हज़ार के ऊपर है bank nifty ने बिल्कुल भी कहीं क्लोजिंग नहीं दी है। जब यहाँ से बावन हज़ार के सपोर्ट को तोड़ने के बाद में एक अच्छी खासी गिरावट के बाद में bank nifty ऊपर जरूर गया था मगर सस्टेन नहीं कर पाया, और फिर देखोगे तो आप इसी एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट करता रहा। तो bank nifty क्या कर रहा है, अभी भी एक रेंज के अंदर है, वो यहाँ पे फंसा हुआ है। तो कल के लिए सबसे बढ़िया ट्रेडिंग सेक्शन अपना कैसे रहेगा, इंट्राडे में किस प्रकार से अपन यहाँ पे कामकाज कर सकते हैं वो यहाँ पे देख लेते हैं। तो अगर bank nifty इक्यावन हज़ार एक सौ अस्सी को अगर नीचे की साइड में ब्रेक करेगा तो मेरा फर्स्ट टारगेट है वो रहने वाला है इक्यावन हज़ार का, और सेकंड टारगेट है वो रहने वाला है पचास हज़ार आठ सौ का। ये मेरा नीचे की साइड में टारगेट रहने वाला है कल के लिए, अगर nifty इक्यावन हज़ार एक सौ अस्सी को नीचे की साइड में ब्रेक करता है तो। क्योंकि जो bank nifty में बाइंग का जो मोमेंटम है वो कब मिलेगा अपन को, यहाँ पे बावन हज़ार के अबव ही वो जो मोमेंटम है वो यहाँ पे अपन को देखने को मिल सकता है। अगर आप मैं बात करूँ तो एक बार मैं यहाँ पे वनडे का चार्ट है वो यहाँ पे लगा लेता हूँ। वनडे के चार्ट में अगर आप देखोगे तो वनडे के चार्ट में अगर आप देखोगे तो अभी भी क्या है, bank nifty है वो क्या है एक सपोर्ट एरिया के पास में यहाँ पे खड़ा है और धीरे धीरे यहाँ पे करेक्शन लेते हुए नीचे की साइड में आ रहा है और एक ट्रेड लाइन है वो यहाँ पे आ रही है। तो जब भी इस ट्रेड लाइन का यहाँ पे ब्रेकआउट मिलेगा तभी क्या है bank nifty के अंदर एक मोमेंटम है वो अपन को यहाँ पे कॉल साइड की तरफ देखने को मिल सकता है। तो अगर मैं बात करूँ तो इस ट्रेड लाइन की, अगर यहाँ पे अपन ट्रेड लाइन को अगर ड्रॉ भी करें, सेकंड मैं यहाँ पे ट्रेड लाइन को यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ। तो अगर आप ट्रेड लाइन को अगर यहाँ से ड्रॉ करें तो जो मोमेंटम है ट्रेड लाइन का वो कहाँ से निकल के आ रहा है, वो आ रहा है बावन हज़ार के अबव ही अपन को यहाँ पे ट्रेंड है वो यहाँ पे चेंज होता हुआ नजर आएगा bank nifty का। क्योंकि अभी जो ट्रेड लाइन आ रही है वो क्या आ रही है, बावन हज़ार सॉरी इक्यावन हज़ार आठ सौ पचास के समथिंग की ये ट्रेड लाइन है वो यहाँ पे आ रही है। तो ऊपर जो साइकोलॉजिक रेजिस्टेंस है अपना बावन हज़ार का वो क्या है, थोड़ा सा नज़दीक है, डेढ़ सौ पॉइंट ऊपर है। तो अपन इसको ही क्या है कंसिडर्ड यहाँ पे करेंगे, क्योंकि अगर एक दिन bank nifty बावन हज़ार के ऊपर क्लोजिंग करने में कामयाब होता है तभी ही एक अच्छा खासा मूव है वो यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो अभी क्या है कि मार्केट है वो नेगेटिव बना हुआ है ग्लोबल सिनेरियो के कारण, तो अभी अपन यहाँ पे पुट के बारे में ही सोचेंगे। और जब इक्यावन हज़ार एक सौ अस्सी को नीचे की साइड में bank nifty नीचे की साइड में निकालेगा तो वो पचास हज़ार आठ सौ तक के टारगेट हैं वो अपन को कल इंट्राडे में मंडे के ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिल सकते हैं। तो ये एनालिसिस आपको कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।